आपकी जो पार्टी है देवेंद्र प्रताप जी, वो तो वंशवाद के विरोध रही, विरोध में रही है हमेशा, और इस बार आप खुद यहाँ साक्षात हैं, मुख्यमंत्री के सुपुत्र हैं और बहुत सारे ऐसे नेता हैं। ये सवाल आप दोनों के लिए कॉमन है, परिवारवाद, वंशवाद, आपको नहीं लगता कि इससे अच्छी छवि नहीं जाती जनता के बीच में?
देखिए, मैं आपको बताऊं कि वंशवाद क्या है, हमारी पार्टी किस बात की विरोधी है, आप उस बात को समझने का प्रयास कीजिए। जिसे हम congress पार्टी को देखते हैं तो congress पार्टी में ये पहले से तय है कि अध्यक्ष कौन बनेगा, ये वंशवाद है। मुख्यमंत्री का बेटा मुख्यमंत्री बनेगा, ये अगर तय है तो ये वंशवाद है। प्रधानमंत्री का बेटा प्रधानमंत्री बनेगा, लोकतांत्रिक प्रक्रिया से अगर वो चुनकर आता है। मत
कल कल को अगर आप मंत्री बन गए तो?
जी, मैं लोकतांत्रिक, मैं, मैं, मैं लोकतांत्रिक प्रक्रिया से अगर चुनकर आता हूं तो मैं जो भी बनूंगा मैं लोकतांत्रिक प्रक्रिया, प्रक्रिया के अनुसार बनूंगा।
नहीं तो एक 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 मंत्री मंत्री भी लोकतांत्रिक प्रक्रिया से ही बनेगा ना, विधायक बनेगा, उसके बाद राज्य में मंत्री बनेगा, सांसद बनेगा, उसके बाद।
congress को नहीं, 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 congress आप, आप congress पार्टी के अंदर देख लीजिए, congress पार्टी के अंदर कोई भी व्यक्ति राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने का सपना नहीं देख सकता। अब बात कर लीजिए, कोई देख सकता है क्या? आप बसपा के अंदर राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने का सपना mayawati जी के अलावा कोई देख सकता है? सपा में अखिलेश यादव, मुलायम सिंह यादव, शिवपाल यादव, फलाने यादव के अलावा कोई देख सकता है क्या? ममता बनर्जी की पार्टी में ममता बनर्जी के अलावा कोई देख सकता है क्या? अगर कोई देख सकता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो संभव नहीं है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के अंदर बूथ नंबर दो सौ तिरानवे से आया हुआ कार्यकर्ता पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकता है, ये amit shah जी ने बताया है।
सहमत हैं आप?
महाराष्ट्र में नितिन गडकरी जी कभी पोस्टर लगाया करते थे भारतीय जनता पार्टी के, वो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं। इसलिए हम कहते हैं कि हमारी पार्टी अलग प्रकार की पार्टी है।
नहीं तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर जयवर्धन कल को मान लीजिए इनकी सरकार आ जाती है, ये मंत्री बन जाते हैं, तो इन्होंने क्षेत्र में काम नहीं किया।
नहीं, मैं ये नहीं, मैंने कहा लोकतांत्रिक प्रक्रिया से चुनकर आए। देखिए, विधायक और सांसद टिकट मिलता है, जनता चुनती है, वो बनेगा। लेकिन मैं बात ये कह रहा हूँ कि परमानेंटली कोई व्यक्ति अध्यक्ष ही बनेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये भारतीय जनता पार्टी में कोई ऐसा नहीं है कि आप कह दें कि नहीं वो इसका बेटा है अध्यक्ष ही बनेगा, ऐसा संभव नहीं है।
होता है फ़ायदा मिला जेवी आपको अपने पिताजी का?
इसमें सब मैं तो ये मानता हूँ, और जो पहला जो पॉइंट भैया का था मैं उसे डिसएग्री करता हूँ, क्योंकि अगर हम देखें तो पहले भी congress पार्टी में सीताराम केसरी अध्यक्ष रह चुके हैं, और साथ में वर्तमान में जब राहुल जी अध्यक्ष चुने गए तो सबकी सहमति से था, तो उसमें क्या बुरा है। सेकेंडली, अभी amit shah जी भी वापस अध्यक्ष चुने गए भाजपा में, चुनाव होने थे नहीं हुए, तो वो निर्भर करता है कि परिस्थिति क्या होती है। साथ में जब यूपी की सरकार बनी थी 2004 में, तो अगर सोनिया जी चाहती तो प्रधानमंत्री बन, बन, बन सकती थी। क्या वो बनी? नहीं बनी। 2000, मैं मानता हूं 2009 में, 2009 में यूपीए 2 बनने का एक बहुत बड़ा कारण था कि उस समय राहुल जी, सचिन पायलट जी, सिंधिया जी, मिलिंद देवरा जी, जितिन प्रसाद जी, ऐसे युवा नेता सामने आए थे। अगर उस समय चाहते तो राहुल जी प्रधानमंत्री बन जाते। कि राहुल जी पीएम बने? नहीं बने। आप सोचिए तो congress पार्टी में, लेकिन सेकंड पॉइंट शाहिद भाई, सेकंड पॉइंट, शाहिद भाई सेकंड पॉइंट, अगर जहां तक बात वंशवाद की है, अगर कोई भी बड़े नेता का बेटा चुनाव लड़के जीतता है तो उसमें बुरा किया है?
नहीं, लेकिन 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 ये ऐसा क्यों होता है? जेबी जेबी
जनता वोट दे रही है। अगर, अगर कोई भी, अगर कोई भी, अगर कोई भी बड़े नेता का बेटा चुनाव लड़े और हार जाए बुरी तरह और वापस टिकट मिले तो वो गलत है। लेकिन अगर वो खुद की मेहनत से वो काम कर रहा है, जनता उसको पसंद करे, तो क्या गलत है उसमें?
आप आपने आप आपने अपनी पार्टी में अध्यक्ष पद की बात की।
जी,
अरे एक ही नॉमिनेशन, एक ही आदमी का कोई विरोध में है ही नहीं, क्या ये संभव है?
अच्छी बात है ये। अगर जितना कम विरोध होगा उतना बेहतर संगठन होगा।
ऐसा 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 है?
शायद
आपको आपको क्या लगता है?
नहीं, क्यों नहीं?
कोई महत्वाकांक्षा नहीं है, कोई कोई पार्टी चलाने योग्य नहीं है, कोई।
क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि हम, हम भरोसा करते हैं जवाहरलाल नेहरू जी की विचारधारा पर, हम भरोसा करते हैं।
ये अंधभक्ति नहीं है।
नहीं तो क्या है? अगर हम भरोसा करते तो क्या बुराई है? जो जिन, जि, जिस, जिन लोगों ने इस देश का भला किया है, जिस indira gandhi ने पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए, उसमें क्या बुरा है कि हम ऐसे नेताओं को हम फॉलो करते हैं?
जय
ये हमारी परंपरा है, हम उन पर भरोसा करते हैं, हमारे नेता हैं वो।
जय।